सीधे इंसान को कभी भी धोखा मत देना दोस्तों, अन्यथा ऊपर वाला उसका परिणाम आपको टेढ़े तरीके से देगा। नमस्कार दोस्तों, मैं एस्ट्रोलॉजर वासुदेव मिश्रा आपका अपने channel Bhavishywani-Power Of The Lord में हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज का यह ज्योतिष का कार्यक्रम आप लोगों के लिए, vrishabh rashi वालों के लिए बेहद ही ज़्यादा महत्वपूर्ण कार्यक्रम साबित होने वाला है, क्योंकि आज हम बात करेंगे आपके वीकली प्रेडिक्शन के बारे में, साप्ताहिक राशिफल के बारे में। जी हाँ दोस्तों, आप लोगों के लिए साल 2023 के अंतिम महीने दिसंबर महीने के दूसरे सप्ताह यानी कि 11 दिसंबर से लेकर 17 दिसंबर तक का समय किस प्रकार से रहने वाला है, इन सात दिनों में ग्रहों की स्थिति के आधार पर आपको किस प्रकार का फलाफल मिलेगा, जो ग्रह आपको नकारात्मक रूप से प्रभावित करेंगे उनके लिए कौन सा उपाय आपको करना चाहिए, हर एक जानकारी आपको विस्तार के साथ बताएंगे। इसलिए अगर आप भी एक vrishabh rashi के जातक हैं तो आपकी जिम्मेदारी बनती है कि कार्यक्रम को अंत तक देखें। और दोस्तों, अगर आप अपनी जन्म कुंडली का विस्तार के साथ विश्लेषण करवाना चाहते हैं तो वीडियो के अंदर और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको नंबर मिल जाएगा, जहां से आप संपर्क करके अपनी जन्म कुंडली का अध्ययन करवा सकते हैं। तो दोस्तों देखिए, साप्ताहिक राशिफल में मुख्य रूप से चंद्रमा के गोचर की गणना की जाती है। क्यों? क्योंकि चंद्रमा होता है हमारे मन का कारक ग्रह। हम जो कुछ भी सोचते हैं, जो कुछ भी समझते हैं, उसे ही जीवन के हर क्षेत्र में लागू करने का प्रयास करते हैं, जिसकी वजह से हमारे दैनिक जीवन में चंद्रमा का प्रभाव बहुत ही ज़्यादा देखने को मिलता है। यही कारण है साप्ताहिक राशिफल में चंद्रमा की गणना की जाती है। अगर इस सप्ताह चंद्रमा की गोचरीय स्थिति के बारे में बात की जाए तो दोस्तों, सप्ताह के शुरुआत में यानी कि 11 और 12 तारीख को चंद्रमा का गोचर vrischik राशि में होगा। और vrischik राशि जो होती है दोस्तों, वह चंद्रमा की नीच राशि होती है, जिसके फलस्वरूप यहाँ पर चंद्रमा गोचर करते हुए आपको थोड़ा सा टेंशन और तनाव दे सकते हैं। हालांकि इसी राशि में मंगलदेव भी गोचर कर रहे हैं, जिसकी वजह से चंद्रमा के नीच प्रभाव में काफ़ी हद तक कमी आ जाएगी और नीच भंग राजयोग का निर्माण होगा। इसके साथ साथ लक्ष्मी नारायण राजयोग का भी निर्माण होने वाला है, जो आपके लिए अत्यंत ही श्रेष्ठ और लाभदायक साबित होगा। तो वहीं सप्ताह के मध्य में यानी कि 13 और 14 तारीख को चंद्रमा dhanu राशि में गोचर करेंगे। देवगुरु बृहस्पति की नवम दृष्टि चंद्रमा के ऊपर पड़ेगी, जिसकी वजह से गज केसरी योग के समान प्रभाव आपको अपने जीवन में देखने को मिलेगा। तो वहीं सप्ताह के अंतिम पड़ाव में यानी कि 15, 16 और 17 दिसंबर को चंद्रमा का गोचर makar राशि में होगा, जिसके ऊपर केतु की पंचम दृष्टि पड़ेगी। ये इस वजह से थोड़ा सा फिर से आपको अपने कार्य क्षेत्र में टेंशन, तनाव की स्थिति देखने को मिल सकती है।
तो दोस्तों देखिए, आप लोगों के लिए यानी कि वृषभ राशि वालों के लिए सप्ताह की शुरुआत में 11 और 12 दिसंबर को चंद्रमा आपकी राशि से गोचर कुंडली में सप्तम भाव में गोचर करेंगे। यहाँ पर चंद्रमा का जो नीच भंग राजयोग बनेगा वह आपके व्यापार के लिए अत्यंत ही श्रेष्ठ कहा जा सकता है। अगर आप किसी भी प्रकार का बिजनेस व्यापार करते हैं तो निश्चित तौर पर वहाँ पर आपको विशेष सफलता की प्राप्ति होगी। पार्टनरशिप में बिजनेस करते हैं तो कुछ नए आयाम आपको प्राप्त होंगे। आपके वैवाहिक जीवन में जो भी समस्याएं अभी तक चल रही थी उससे आपको छुटकारा देखने को मिलेगा। इस समय जीवन साथी का सहयोग आपको पूर्ण रूप से प्राप्त होने वाला है। जो जातक विवाह के लिए अभी तक इंतजार कर रहे थे उनके लिए भी विवाह के योग बनेंगे, अच्छे अच्छे रिश्ते आएंगे। हो सकता है आपका विवाह फाइनल भी हो जाए। साथ ही साथ देखा जाए तो इस समय न सिर्फ आपको अपने परिवार के लोगों का सहयोग प्राप्त होगा बल्कि रिश्तेदारों का या फिर अपने दोस्तों का भी पूरा का पूरा सपोर्ट आपको प्राप्त होने वाला है। आपकी सामाजिक वैल्यू बढ़ेगी, समाज में मान सम्मान की प्राप्ति आपको होगी। साथ ही साथ देखा जाए तो इस समय चंद्रमा के प्रभाव से और मंगल के प्रभाव से आपके जीवन में कुछ पॉजिटिविटी बदलाव आपको देखने को मिल सकती है। इस समय आप कुछ नया व्यापार करने के बारे में सोच सकते हैं, कुछ इन्वेस्टमेंट करने के बारे में सोच सकते हैं। तो वहीं दोस्तों सप्ताह के मध्य पड़ाव में यानी कि 13 और 14 दिसंबर को चंद्रमा धनु राशि में गोचर करेंगे। आपकी राशि से अष्टम भाव में देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि भी पड़ेगी, जिसकी वजह से इस समय आप अपने जीवन में कई प्रकार की परेशानियों से बचेंगे, कानूनी परेशानियों से बचेंगे, बड़े-बड़े लोगों से आपका संपर्क होगा। इस समय धन की प्राप्ति होने का भी योग बना हुआ है। हालांकि वैवाहिक जीवन में या फिर लव लाइफ के क्षेत्र में कुछ डिस्टरबेंस यानी कि वैचारिक मतभेद उत्पन्न हो सकता है, इसलिए आपको इस समय अपनी वाणी पर थोड़ा नियंत्रण रखने की आवश्यकता होगी। तो वहीं पेट और पैरों से संबंधित समस्याओं में भी काफ़ी हद तक आपको सुधार होता हुआ महसूस होगा। खानदानी संपत्ति का सेल होकर के कुछ धन की प्राप्ति आपको होने वाली है। इसके अलावा भाई बहनों के साथ जो वाद विवाद चल रहा था, वैचारिक मतभेद चल रहा था, उसमें भी कुछ कमियां आएंगी और माता का लाभ आपको मिलेगा, इसमें कहीं कोई शक नहीं है। हालांकि विद्यार्थियों के लिए समय थोड़ा सा स्ट्रगलफुल रहेगा, यानी कि विद्यार्थियों को इस समय अगर किसी भी प्रकार का कोई एग्जाम है या फिर कोई इंटरव्यू है तो निश्चित तौर पर आपको कड़ी मेहनत करने की सलाह दी जाती है। तो वहीं लॉटरी सट्टा शेयर के क्षेत्र में भी आपको इस समय सावधान रहने की आवश्यकता है। अगर आपकी कुंडली का पंचम भाव बलवान है, राहु बुध बलवान अवस्था में है, तो निश्चित तौर पर आप किसी अच्छे व्यक्ति से, किसी जानकार व्यक्ति से सलाह लेकर के इन क्षेत्रों में निवेश कर सकते हैं।
तो वहीं दोस्तों, सप्ताह के अंतिम पड़ाव में 15, 16 और 17 दिसंबर को चंद्रमा का जो गोचर है वह आपकी राशि से नवम स्थान में होगा, भाग्य भाव में होगा, जिसके परिणाम स्वरूप लंबे समय से जो पदोन्नति आपकी रुकी हुई थी उसके रास्ते खुलेंगे। इस समय आपको अपने कार्य क्षेत्र में शांति का वातावरण देखने को मिलेगा। कोई बड़ा इन्वेस्टमेंट, कोई बड़ा निवेश करने से पहले आपको हर पहलू का अच्छे से विचार कर लेना चाहिए। इस समय छोटे भाई बहनों के साथ संबंध बेहतर होंगे, उनका सपोर्ट आपको मिलेगा। लेकिन यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा भावनात्मक विचारों से ओतप्रोत होकर के आप धन खर्च कर सकते हैं, इसलिए थोड़ा सा अपने आप पर विवेक बना करके रखिए। विवाह के अच्छे अच्छे रिश्ते आएंगे जो जातक अविवाहित हैं उनके लिए। साथ ही साथ इन तीन दिनों में आप लॉटरी, सट्टा, शेयर इन क्षेत्रों से लाभ प्राप्त कर सकते हैं। लेकिन कुछ व्यर्थ की इतरा व्यर्थ की यात्राएं और धार्मिक यात्रा में भी आपके पैसे बर्बाद हो सकते हैं, इसलिए इस समय आपको फिजूल की यात्रा करने की बजाय अपने कर्म पर फोकस करने की सलाह दी जाती है। पिता के साथ मतभेदता, सरकार के लोगों के साथ भी किसी न किसी प्रकार की वैचारिक मतभेद बिल्कुल भी उत्पन्न ना करें तो आपके लिए बेहतर होगा, क्योंकि इस समय आपके भाग्य भाव में केतु की दृष्टि पड़ेगी, जिसकी वजह से कुछ ऐसी चीज़ें क्रिएट हो सकती है नेगेटिव तरीके से जो वास्तव में प्रभावी होंगी ही नहीं, इसलिए थोड़ा सावधान होने की आवश्यकता है। कुल मिलाकर के कुछ मामलों में सावधानी बरतते हुए आपको लाभ अवश्य प्राप्त होगा। फिर भी इस सप्ताह को और ज़्यादा बेहतर बनाने के लिए आपको रोज़ाना चंदन का तिलक लगाना प्रारंभ कर दीजिए और माता दुर्गा के मंदिर में जाइए, उनका दर्शन कीजिए। आपके लिए यह सप्ताह आपके अनुकूल साबित होगा। तो दोस्तों, हमें उम्मीद है जानकारी आपको पसंद आई होगी। फिर मिलेंगे एक नए और ताज़ा एपिसोड में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। नमस्कार।